बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज की जो वीडियो है वो बहुत ज़्यादा स्पेशल है। आज की वीडियो में मैं आप सबको बताऊंगी कि how to make flawless base with beauty blender. हम beauty blender से किस तरह Flawless बेस बना सकते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने मेरे यूट्यूब चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और घंटी के बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम वीडियो सबसे पहले पहुंचे आपके पास। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज मैं आप सबको कुछ अफोर्डेबल प्रोडक्ट्स भी बताऊंगी जिससे आपकी बेस लॉन्ग लास्टिंग हो सकती है, प्लस आप किस तरह beauty blender को यूज़ कर सकते हैं। ये सारे टिप्स beginners के लिए भी हैं, उनके उनके लिए भी जिनको मेकअप करना बिल्कुल भी नहीं आता, टीनेजर्स या स्कूल गोइंग गर्ल्स या कॉलेज गोइंग गर्ल्स, सब के लिए है। तो वीडियो को फुल देखना ताकि आपको एक एक बात समझ आए। अच्छा जी, मेरे पास जो प्रोडक्ट्स हैं वो है मिस रोज़ का foundation है, ये लिक्विड foundation है और ऑयली स्किन वालों के लिए काफ़ी अच्छा है। अगर आपकी ऑयली स्किन है तो हाईली रिकमेंडेड है मेरी तरफ से, आप अपना शेड सेलेक्ट करके इसे लगा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है जी एवर लास्टिंग का ऑरिफ्लेम का, ये मुझे पीआर आया था इसलिए मैं यूज़ करती हूँ, ठीक है। ये काफ़ी अच्छा है इसके। अच्छा जी, सबसे पहले टिप नंबर वन है कि आपके पास कोई सा भी आपके पास सीरम है, मतलब ट्वेंटी फोर के गोल्ड का सीरम है, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास शिया बटर का ये वाला सीरम है, स्किन बेरी की तरफ से था शायद, तो ये वाला मैं यूज़ कर रही हूँ। ये मैंने ऑर्डर किया था। ये मेकअप से पहले यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास ये भी नहीं है तो आप एलोवेरा जेल यूज़ कर सकते हैं या कोई भी वैसलीन यूज़ कर सकते हैं, मतलब मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। आपने अच्छे से अपने स्किन को मॉइस्चराइज़ करना है। विदाउट मॉइस्चराइज स्किन पर बेस अच्छी नहीं बनती, वो थोड़ी सी ड्राई ड्राई रहती है। उसके बाद आप प्राइमर यूज़ करें। प्राइमर अगर आपके पास नहीं है तो आप एलोवेरा जेल यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी अच्छी होती है एलोवेरा जेल भी। मेरे पास प्राइमर था तो मैं प्राइमर यूज़ कर रही हूँ, ठीक है। प्राइमर से आपकी जो बेस होती है ना वो भी लॉन्ग लास्टिंग रहती है और अच्छी Flawless बनती है। प्राइमर लगाने के बाद आपने एक से दो मिनट के लिए बेस को छोड़, एक मिनट ड्राई करने के बाद देन आपने कोई भी बेस लगा लें, मतलब आपने कोई भी foundation लगाना है। मैं आप सबको प्रेफर करूँगी अगर आपकी ऑयली स्किन है तो मिस रोज़ के प्रोडक्ट्स यूज़ करें, वो काफ़ी अच्छे हैं। रीज़नेबल होने के साथ साथ आपकी स्किन से आपकी स्किन को लॉन्ग लास्टिंग foundation देते हैं। सबसे पहले आपने क्या करना है, beauty blender को ठंडे पानी में ना डिप करवाना है, अच्छे से इसको अच्छे से गीला कर लेना है ताकि आपकी स्किन पर कोई भी रैशेज़ ना आए। मतलब अगर आप रफ़ या विदाउट वाटर इसे यूज़ करेंगे ना तो ये आपकी बेस को अच्छा नहीं बनाएंगे और बेस अच्छी नहीं बनेगी। अच्छे से ठंडी पानी के इसे यूज़ करने से आपकी स्किन भी हाइड्रेट रहेगी, मतलब आपकी स्किन भी अच्छी ठंडी ठंडी लगेगी और मेकअप भी अच्छा होगा, ठीक है। ये हमने ये इसका साइज़ भी बड़ा हो गया। देन आपके पास कोई सा भी foundation है, मेरे पास ये वाला है, ठीक है, जो कि लिक्विड वाला है। तो ये दोनों, ये वाला जो foundation है जो मिस रोज़ वाला है, ये मेरी स्किन से थोड़ा सा लाइट है और ये दूसरा है वो मेरी स्किन से थोड़ा सा डार्क है। तो दोनों के मैंने मिक्स कर मिक्स करके इनकी जो है ना शेड वो मैंने अपनी स्किन के हिसाब से मिला लिया। आपके पास भी कोई भी ऐसे foundation हो जो आपकी स्किन से मैच नहीं करते तो आप मिक्स कर सकते हैं और जो जिससे आपकी स्किन का शेड बन सकता है काफ़ी अच्छे से और ये लॉन्ग लास्टिंग भी रहता है। सबसे पहले आपने बेस को अच्छे से शेड से मिला लेने हैं। देन उसके बाद आपने हल्के हल्के हाथों से, बहुत ज़्यादा टैप टैप नहीं करना, मैं बिल्कुल हल्के हाथों से कर रही हूँ। शायद आपको लग रहा होगा कि मैं बहुत ज़्यादा हार्ड कर रही हूँ, लेकिन मैं बिल्कुल हल्के हाथों से कर रही हूँ और स्पंज इतना गीला है, ठीक है, इसको अच्छे से पकड़ना पड़ता है। तो आपने अच्छे से स्पंज को पकड़ के अच्छे से बेस बनानी है ऐसे, ठीक है। ये बेस जो है नौ, आठ से नौ घंटे तक आपकी Flawless रहेगी, काफ़ी अच्छी लगेगी और ऐसे ही लगेगी जैसे आपने अभी अभी मेकअप करवाया है या किया है। काफ़ी अच्छा लगता है और Parlours में भी ऐसे ही स्टेप्स होते हैं। अच्छे से ब्लेंड करना है। अभी मैं आपको आगे चल के बताऊंगी कि विदाउट हम beauty blender के किस तरह बेस बना सकते हैं। मतलब वो बेस इतनी अच्छी नहीं बनती जितनी हम beauty blender से हल्के हाथों से बनाकर आप सबको दिखा सकते हैं और काफ़ी अच्छी लगती है और Flawless रहती है विद beauty blend. Beginners के लिए भी काफ़ी अच्छी टिप्स हैं कि अगर आपको मेकअप नहीं आता तो थोड़ी सी बेस बनाना इस आ जाए तो वो भी अच्छा रहता है कि आपकी बेस अच्छी हो ना तो पूरा पूरा मेकअप भी अच्छा लगता है। अगर आपकी बेस ही बुरी बनी हो तो वो बुरी लगती है। मेकअप चाहे हेयर स्टाइल काफ़ी अच्छा हो, आई लैशेज़ बने हो, कुछ भी फ़ायदा नहीं है, ठीक है। ये आप चेक कर सकते हैं मेरी बेस काफ़ी अच्छी वाटर प्रूफ बन गया। अब अगर हाथ से भी आप उतारेंगे ना तो ये नहीं उतरेगी आठ से नौ घंटे तक। Beauty blender से जब आप बेस बनाते हैं ना तो एक शाइन सी आ जाती है, तो जो आपकी स्किन को और इन्हेंस करती है और मेकअप को इन्हेंस करती है। लेकिन विदाउट beauty blender आपकी स्किन पर जितना मेकअप वो थोड़ा सा रफ़ लगता है, वो इतना Flawless नहीं लगता। अभी मैं आप सबको लगा कर दिखाती हूँ, ठीक है। इस तरह आपने, मैंने शेड्स को मिक्स कर लिया और देन मैं आपको लगा कर भी दिखा रही हूँ कि आप किस तरह ऐसे, मेरे पास वो ब्रश भी नहीं था पास पड़ा हुआ जिससे मैं कर सकती, तो मैंने अपने हाथों से ही करना स्टार्ट कर दिया, जो कि बहुत रफ़ लग रहा है। हालांकि जो मैंने पहले की है वो काफ़ी अच्छी लग रही है और काफ़ी Flawless लग रही है और ये थोड़ी सी लग तो रही है वाइट वाइट, लेकिन इतनी अच्छी नहीं लग रही, ठीक है। तो लेकिन beauty blender से काफ़ी अच्छी लगती है, तो आप लोग beauty blender से इस्तेमाल किया करें ताकि आपकी स्किन और आपकी स्किन के हिसाब के साथ साथ आपकी बेस भी काफ़ी अच्छी और Flawless लगे। सो गाइज़, आज की ये वीडियो आप सबके लिए काफ़ी यूज़फुल रही होगी, beginners के लिए जिनकी शादी आ रही है, जो खुद मेकअप करती हैं उनके लिए ये काफ़ी अच्छी टिप है, तो ज़रूर ट्राई करना।